हलो फ्रेंड्स आज मैं बना रही हूँ आपके साथ मेंगो स्मूधी एक डिफिंट तरीके से आई होप आपको पसंद आएगा तो आप यह एक पर ट्राई करें यहाँ पर मैंने एक काम को काट लिया है और एक केले को काट लिया है इससे हम दो ग्लास को रड़े करेंगे अब यह हैं मिक्सर के जाड में कटे हुए आम को डालेंगे यहाँ पर याम अगर मीठी हूँ तो जड़ा अच्छा होगा और से फ्लेवर ज़ा अच्छा होगा खटे आम का यूज है हम यहाँ पर नहीं करेंगे हमने एक आम काटा तो उसका आधा पार्ट डालेंगे आधा पार्ट रख लेंगे अब यहाँ पे हम कटे हुए केली को डाल देंगे केली को डालने से इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा हैगा यहाँ पे हम दो फ्रूट्स का इगूस कर रहे हैं सिर्फ आम और एक केली का अब हम यहाँ पे शहर डालेंगे एक चमच शहर ले रही हूँ आप इसके जगह पे चीनी का इस्तमाल भी कर सकते हैं अब हम यहाँ पे दो बड़े चमच योगर्ट डालेंगे यहाँ भी वैनेला फ्लीवर भी योगर्ट डाल सकते हैं और विदाव फ्लीवर भी योगर्ट डाल सकते हैं यहाँ पे हम मिल्क का इस्तमाल करेंगे जितनी तिकनस आपको चाहिए उसी के साब से मिल्क डालेंगे अब भी आदा ग्लास हम इसमें मिल्क डालेंगे आप देख सकते हो अभी मैंगो स्मूदी का क्वेस्ट मैंने रेडी कर लिया है अब हम यहाँ पे ग्लास को रेडी करेंगे तो अब हमें अपनी ग्लास को सजाना है अच्छे से डेकुरेट करना है इसके लिए मैं कटे हुए आम ले रही हूँ एक आम का जो आधा पार्ट मैंने मिक्सर में डाला था और आधा पार्ट जो मैंने बचा लिया था वोही कटे हुए आम को मैं ग्लास में डाल रही हूँ ग्लास के चारूर अच्छे से फैला देंगे एक इंज तक की लेर लगाएंगे हम ये कटे हुए आम की हमने यहाँ पर कट वे आम की एक लियर लगा दिये अपर हम यहाँ पर मैंगो स्मूदी डालेंगे आप देख सकते हो यहाँ पर इसकी तिखनेस, इसको गाड़ा भी नहीं रखना है और इसको बहुत जब ज़दा पतला भी नहीं रखना है अभी यहाँ पर हम एक और लियर लगाएंगे कटे हुए आम की एक इंच या आधा इंच हम यहाँ पर एक लियर लगा सकते हैं आम की यहाँ पर हलके से आम को चार ओर गलास के रख देंगे अलिये प्रोसिस तो पूरी हुँई अब हम यहाँ पर कट वे नट्स डालेंगे आप कुछ भी ले सकते हो आप आलमेंड ले सकते हो पिस्टेश्य ले सकते हो यहाँ पर कैश्य ले सकते हो कुछ भी जो आपके पास हो वो आप में डाल सकते हैं अभी मैं ग्लास को एक और लुग दोंगी वो है विफ्ट क्रीम से आप घप भी बना सकते हैं और या मार्केट से भी ले सकते हैं आप देख सकते हो यहाँ पे मैं रिडिमेट मार्केट का यूज कर रही हूँ बस इसकी नौजल को प्रस करना है और इसको ग्लास के चारोर लगा देना है यह विफ्ट क्रीम कहीं भी आपको मिल सकती है जहाँ पे केक का सामान मिलता है कि सीवी स्टोर पे वहाँ पे आप आराम से इसको ले सकते हैं अब हम इसको उपपर से डेकरेट करेंगी कटे हुए नट्स से यहाँ पे बहुत आराम से हमें नट्स लगाने हैं कटे हुए चारो ग्लास के लगा देंगी अच्छे से तो लीचे यह हमारा टेस्टी, हल्दी और इनिक स्टाइल का मैंगो स्मूदी तैयार हो चुका है आप इस मैंगो स्मूदी का ग्लास फ्रेज में थोड़ेगे रख सकते हैं लेकिन विफ्ट क्रीम का यूज हमें सर्फ करने के टाइम करना है विफ्ट क्रीम को यूज करने के पाथ हमें उसको फुछ में नहीं रखना है तो बस ग्लास तैयार करिए, विफ्ट क्रीम डालिए और फॉरण फॉरण सब करिए आप आज की रस्पी आपको बहुत इजी और टेस्टी लगी होगी तो आप इसको एक पर ट्राइक करिए और आज का वीडियो कर आपको पसंद आए हो तो प्लीज में चनल को लाइक करिए और सब्सक्राइब करना ना भूली फिर मिलते हैं कुछ नई रस्पी के साथ, कुछ नए टेस्स के साथ